जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता, उसका उनतालीसवां अध्याय और उसका बारहवां पद। वचन कहता है, हे यहोवा मेरी प्रार्थना सुन और मेरी पुकार पर कान लगा, मेरे आंसुओं को देखकर चुप ना रहे, क्योंकि मैं तेरे साथ प्रवासी हूं, अपने सब पूर्वजों के समान परदेसी हूं। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे वचन के लिए। दोस्तों, वचन हमें क्या बताता है? वचन हमें बताता है कि भजनकार इस धरती को अपना नहीं समझता है, वो स्वर्ग को अपना समझता है, वो उस धाम को अपना समझता है जो परमेश्वर ने उसे दिया है और जहां पिता उसका रहता है। हालेलुया। इसलिए वो कहता है कि मैं इस धरती पर रहते हुए आंसुओं में डूबा हुआ हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि मैं तेरा बनकर रहूं, मैं इस धरती पर परदेसी ही रहूं। दोस्तों, बहुत ज़रूरी है, अगर हम इस धरती को अपना समझ लेंगे, अगर हम इस धरती को अपना स्थायी घर समझेंगे तो हम पाप में रहेंगे। लेकिन यीशु हमें बताता है कि हमारा स्थायी घर कहाँ है? स्वर्ग में है। अगर हमें धन अर्जित करना है तो स्वर्ग में करना है, यहाँ पर नहीं। हम यहाँ पर अपना धन, अपना व्यय नहीं कर सकते अर्जित, क्योंकि यहाँ पर चोर है, लेकिन वहाँ पर परमेश्वर का आशीष है। हालेलुया। तो हमें जो भी यहाँ कमाना है वो स्वर्ग के लिए कमाना है। इसे धरती पर रहते हुए हमें स्वर्ग की उपस्थिति का एहसास करना है, हमें ये जानना है, हमें ये महसूस करना है कि हम इस धरती पर परदेसी हैं। यीशु मसीह धरती पर आया, एक परदेसी के रूप में रहा। उसने अपने लिए कुछ नहीं बनाया, उसने अपने लिए कुछ नहीं बनाया। चेलों ने पूछा कि तू कहाँ रहता है? हालेलुया। उसने कहा कि पक्षियों के लिए घोंसले हैं, लेकिन मनुष्य के पुत्र के लिए कोई घोंसला नहीं है। हालेलुया। हमें अपना घर कहाँ बनाना है? स्वर्ग में। यीशु मसीह ने जाते हुए हमसे क्या कहा कि मैं जाता हूं और तुम्हारे लिए स्वर्ग में घर तैयार करता हूं, रूम तैयार करता हूं। हालेलुया। वहीं पर हमारा घर है। और हम पाप से रहित तभी रह सकते हैं जब हम इस धरती को, धरती पर रहते हुए अपने आप को परदेसी जाने। ये धरती हमारी नहीं है, ये परमेश्वर की बनाई हुई रचना है जिसमें हमें सुख और आनंद मिलता है। लेकिन घर हमारा कौन सा है? पिता के साथ रहना। इसलिए अगर हम पाप से दूर रहना चाहते हैं तो हमें अपने आप को परदेसी मानकर ही इस धरती पर रहना होगा। इसलिए वो कह रहा है कि मेरी पुकार पर कान लगा और मेरे आंसुओं को देखकर चुप ना रहे, क्योंकि मैं तेरे साथ परदेसी हूँ। मैं तेरे साथ परदेसी रहना चाहता हूँ। मेरे आंसुओं पर अपना कान लगा, मेरी विनती पर अपना कान लगा कि मुझे वो बुद्धि दे, मुझे वो ज्ञान दे, मुझे वो शक्ति दे, मुझे वो आशीष दे कि मैं इस धरती पर अपने आप को परदेसी ही बनाकर रखूं।
मेरा मन इस धरती पर ना लगे, मेरा मन धरती का ना हो जाए, मैं अपने आप को परदेसी बनाकर तेरे चरणों में रहूं। हालेलुया। धरती पर आया हूं, लेकिन तेरी स्तुति करने के लिए, तेरी महिमा करने के लिए, तेरा ज्ञान बांटने के लिए, तेरी बुद्धि लोगों तक पहुंचाने के लिए मैं धरती पर क्यों हूं? यही मेरा काम है, यही मेरा काम है कि मैं धरती पर रहूं। इसीलिए मैं परदेसी हूं, क्योंकि मैं अपने पिता के बारे में, अपने धाम के बारे में, अपने घर के बारे में यहाँ पृथ्वी पर लोगों को बताऊं ताकि वो आएं और आशीष पाएं। दोस्तों, बहुत ज़रूरी है कि हम अपने आप को परदेसी समझें, तभी हम, हमारा प्यार, हमारा मोह, हमारी तृष्णा इस धरती के लिए नहीं होगी, इस धरती पर व्यय करने के लिए नहीं होगी, धन जमा करने के लिए नहीं होगी, मकान बनाने के लिए नहीं होगी। हमारी तृष्णा, हमारा प्यार, हमारी इच्छा परमेश्वर की इच्छा पूरी करने की होगी, परमेश्वर के मार्ग पर चलने की होगी, परमेश्वर की ज्योति दुनिया तक पहुंचाने की होगी। और यही पिता चाहता है। इसलिए धन्य है कि हम परदेसी हैं, धन्य है कि हम पिता के साथ स्वर्ग में जाने वाले हैं, धन्य है कि हमारा घर यीशु मसीह बना रहा है, धन्य है कि वो घर जहाँ पर अद्भुत अनंत काल का जीवन हमें मिलेगा, सुख शांति हमेशा की होगी, सदैव की शांति, सदैव का आनंद हमारा इंतजार कर रहा है। और उसी आशा के साथ हम इस धरती पर परदेसी होकर रहते हैं। तो आइए धन्यवाद देते हैं और प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, तू महान है, महिमा और आदर के योग्य है। ये भावना, ये स्थायी, ये विचार, ये बुद्धि हमारे अंदर हमेशा रहे कि हम इस धरती पर परदेसी हैं और परदेसी बनकर ही हमें इस धरती पर परमेश्वर का बनकर रहना है, उसकी महिमा करना है। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन।